कुछ से विटकर duż के बारे में जो हमारे चोंपर हैं और दोस्त्त अपर में और को काफिस दोप्टिन्ट हैं चोग हमें और उस बारे में हम बात जाहत करेंगे कि आखिर ऑफ परसान क्यों हैं और कियों ऐसा हो रहा है तो मान लिजीए आपका सबसमार मनै या वार्ड के लिएख नइयिए दोंपनी कममेट क्पानी में लगा है तो और दो मान या चार छा मान ये इंतियार करें तो पहले आप सबसे कीजिए कि आपका डोकुमेंट जो है और परिमिट के लिए लगा है कि नहीं लगा है तो आप अजन्ट से मिलिए और बात कीजिए कि भाई जिए कंपनी में लगा यानि कि सम्मिट कीजए पेपर तभी तो बहुत पर्मिट इस फोगा तभी आप ज्यादे दिन हो गया महींद हो गया तो आपका लेटर जो है नहीं आया तो यह मह लेजे कि अभी तक आपका पेपर नहीं लगा है क्योंकि जैसे हम लोगा था पहले हमा वहां पर contract sign हुआ था हमारा work permit direct पहले आ गया था पर इस समय ऐसा नहीं है इस समय जो है कि contract later पहले आता है उस पे हो company mention की रहती है कि भाई आपको हम अपनी company में इतना गंटे काम कराएंगे और इतना दिन काम करवाएंगे और इतना आपको salary देंगे मतलब सब कुछ totally mention रहता है तो contract sign करके हम वापीस company भेशते हैं उसके बाद जो है कि जब भेश देते हैं उसके बाद हमारा work permit इसके अधार पर इसी होता है और फोटी फाइव डेज या दो मैने के अंदर work permit issue हो जाता है तो हमको मिल जाता है तो यही है contract work permit contract अलग होता है work permit अलग होता है ठीक है तो बह को शबसे इसे लोग कर वीजन कर दे रहे हैं कि जो कंट्रक्रक लेटर होता है वही वर्क परिमिट होता है. अपर ऐसा नहीं. कॉर्टक्रक्रलेटर बस्ते है और अलग होता है जॉब और लेटर जो कंपनी जौब उफर करती है आपको वही वर्क परमिट है पर उनके हाथ में नहीं होता कि डारेक्ट आपको जौब उफर दे दें ठीक है वह पेपर सबसे पहले उनको पुलिस टेशन में जमा करना पड़ता है उनको बताना पड़ता है कि भाई मैं इंडिया से इतनी सेलिड दोएंगा उसके बाद साब प्रकुमेंट वेरिफाई होगके पोलिस टेशन से आपका एक परमिट इसयू करते हैं और आपको देते हैं और इस परमिट पे आप क्रोश्य जाते हैं और उस कम्पनी में काम करते हैं तो ए क्लिन किरैक्ट लेटर यह दोनों रहें, क्या है क्या नहीं है, और contract letter में जैसे कि आपको total mention रहता है कि आप इस company में हो और इतने घंटे काम करना इतने दिन काम करना है और इतनी salary आपको मिलेगी, वो contract letter हो गया, और work permit में केवल company का नाम रहेगा और आपका नाम, पहला नमर आपका नाम रहेगा, और दुसरा न बंदे कर देता है और देता है बोलता है ठीक है भी या इस बंदे को बुला लिजिए और अपनी कंपनी में काम करवाई तो यह मतलब वर्क परमिट और जो है की कॉंट्रेक्ट लेटर यह दो अलग-अलग पहलू है बस आदमी लोग कर देता है समझ नहीं पाता है कि क्या है और हमसे लगतार पूछते रहते हैं जो चीक है ऑब लोग को मेरी बात समझ नहीं पर आपके त्यार हैं काम करने के लिए तो contract sign करके हम जब देते हैं उसके बाद दो work permit issue होता है तो आसा है कि आप लोग को मेरी बास समझ में आगा होगी कि contract letter और work permit हैं क्या अंतर है और वो कैसा होता है ठीक है तो work permit police station से बन के आता है और सबका work permit एक जैसा ही होता है ठीक है उसमें ज़्यादा अंतर नहीं होता है लेकिन जो contract letter होता है वो भिन भिन होता है यानि कि अलग company का अलग letter होता है दूसरी company का दूसरा letter होगा उसमें कोई समानता नहीं रहती है सबका अलग-अलग रहता है तो अलग-अलग जैसे उनका company का अलग-अलग लोग है तो अलग मिलेगा तो यही अंतर है work permit और जो contact letter होता है उसमें है तो आसा है कि आप लोग को बास समझ में आ गए होगी अगर नहीं आई होगी तो आप comment section में जाके comment कीजिए और मुझे रापनी राय दीजिए बताए कि क्या समझ में नहीं आ जा फिन उसके base पे हम आपको वीडियो बनाके आपके बीच में लाएंगे अधिय आप मेरे चैनल पे नहीं है और मेरे वीडियो पे भी नहीं है चैनल पे नहीं है तो चैनल को subscribe पर लिजी और bell icon को दबा दीजी ताकि आने वाला वीडियो का notification आपको पहले मिल सके तो दोस्तों मेरा एक और चैनल है जो crochet number one है आप लोग अगर youtube के search बार में जाके crochet number one लिखेंगे तो मेरा चैनल आ जाएगा और वहाँ जाके आप लोग विजिट कर सकते हैं और उस पे अच्छा खासा वीडियो डाला हुआ है मेरा बहुत वीडियो है तो आप वहाँ पे जाके वीडियो देख लेंगे और उसमें मेरा contact number भी है और उसमें WhatsApp नमर भी है वाट्साप लिंक भी है मतलब फेस्बूक लिंक भी है इस्ट्राग्राम भी लिंक है सब कुछ है और इस वीडियो में सब डालूंगा तो आप लोग वीडियों बने रही है और देखते रहे हैं और जो है कि अपने दोस्तों आर्को सेयर कीजी और बताइए एक नई वीडि